नमस्कार आप देख रहे हैं पितक आपके साथ मैं हूँ अमें तिवारी और मेरे साथ मेरे अग्रज भूमनेश शेंगर बहुत गिनोबाद भूमनेश भाई का साथ और एक बड़ी खबर के साथ भूमनेश भाई और मैं आपके सामने हाजिन है अगराजधानी में स्यासत भी चलती है राजधानी के बड़ी निकलती है राजधानी के इक एक हल अधिगारी से हल वह ने कि उस हल्चल ने बहुत कुछ सवाल खड़े किये हैं भुमनिश भाई को सीधे रुख कर रहा हूं भुमनिश भाई एक हल्चल हल्चल है देखे जिस तरह से आपने का भौपाल जो है वह सरगर्मियों में जीने वाला शहर आप भी रहें जानते हैं अच्छे से सरगर्मिया हो उतनी सरगर्मी भौपाल में ब्यूरोक्रेसी को लेकर होता है ब्यूरोक्रेसी का गढ़ होता है किसी प्रदेश की राजधानियों अगर ब्यूरोक्रेसी को लेकर चर्चा का बाजार गर्म नहों तो फिर राजधानी ही कैसी क्योंकि दिल्ली में देश भरके और भौपाल म बूरो क्रेसी में बड़ी बड़ा अधिकारी सिस्थेम में कौन होता है एाइस i s अधिकारि बड़ा होता है पृक्र पप पृतिश्थित में एकेक डिश्थित में बड़ी अधिकारी और बड़ी अधिकारी में आएप Charlie जो ब्शुक्राइटिक तपके में गजब की हल्चल है, हम रभीष पाल सिंह ने समराथा भॉपाल में है, वहां की हल्चल बुल्ड कि घरी है, गंभीर है, भो भी हम उनके साथ जोडेंगे, बताएंगे, लेकिन मेरे सूत्र बताते है कि अब सवाल यह उठ रहा है कि यह आया कैसे कोई कह रहा है हनी ट्रैप है तो किस ने फसा या कौन फसा और अगर ऐसा है और अधिकारी कमलनास सरकार के टॉप ब्यूरोक्रेट में से जो विश्वास पार्टर ब्यूरोक्रेट थे उनमें से एक जिने बड़ी जगे बढ़ है बड़ी जिम्मेदारी के साथ में अगर ऐसा होता है तो कौन सा तबका है जो इस तरह के हनी ट्रैप में फसा रहा है कौन लोग इसमें इंवॉल्व हैं अब सबसे बड़ी भूमिक हाला है कि अधिकारी खुदी चुट्टी पर चले गाए चुट्टी बेज गया जाता है जैसा कि होता है मुमन जी लेकर रवीश रवीश हमारे साथ जोड़ गया है रवीश पाल सिंग हमारे साथ जोड़ चुके हैं रवीश जैसा कि बात कर रहा हूं कि भुपाल में इस वक्त 3-4 दिनों से ब्यूरो क्रिटिक स्थर पर जो सरगर्मी है वो अपने चरम पर ऐसी कभ जब से पुरा वीडियो जो है तो लेकर कि इस तरीके से दो पहलू होते हैं इस वीडियो के भी फिलाल दो पहलू निकल के सामने आरे हैं एक जो पक्ष है वो लगातार यह कह रहा है कि यह तब कुछ हुआ है क्यों बहुत वरिश्ट रिकारी है जलत हुआ है लेकिन दूसरा पक्ष है कि इसनों हो सकता है कि नहीं भशाने की कुछिश्ट की वह यह तो थॉय वह उट है हैं यह तो फिलाल ऊचनम लुगाज प्रिशाथने के राही है तो पर फिलाल इस प्रिम हिएक पड़े प्रिशाथनिक अधिकारी के वीडियो और लेकर रिरक के प् कि अगर वो एक्ष्ण लेकी तो पहला सवाल जाएगा कि आपकी सरकार के अधिकारी जो है, बेहर बरीच अधिकारी वो इस तरीके के कर्मों में पाय गाए, लिप्ट पाय गाए उसे तब अगर एक्शन लेते हैं तो सवाल ये भी है कि एक बड़ी जो है प्रशास्ते गदिकारियों की वो भी नाराज हो सकती है तीसरी बड़ी बात जो दिकल के सामने आ रही है वो ये कि सरकार खुद नहीं चाहती कि वो एक्शन लेती तो उसे बताना पड़ेगा कि एक् इस प्रशास्ते का अधिकारी है उन्हें अगर फपाना है तो बहुत जो तरीके है वो भी आसानी से सबके सामने आ जाएंगे जाए तो प्रशास्ते का अधिकारी तो फिल्हाल दो थरों में पटे ही हुए है रवीश एक बात बताईए सवाल ये है कि ये हनी ट्रेप क्या अगर हनी ट्रेप था तो किसने फचने लगाया था क्यों फचाने के लगाया था और कि vors इस तरह के वीडियो ऑर बिछाने की कोई ऊसक्ते कि इस ऑयंश कॉन पर अभी फिलाल इसकी की कोई जाँच नहीं हुँ ऊघ तो पुलिस में इसकी कोई शिगायट हुई है नहीं विभाग ये इस तरफ पर इस वीडियो की कोई जाच हुई है और नहीं अभी तक ये निकल के सामने आया है कि आखिरकार ये मामला हनीट्रेप का बनता भी है क्या नहीं क्या इस थिती तभी इस पश्ट उपाई कि जब इस मामले की तहकिकात होगी ना थो पुलिस की तरफ से ना ही विभाग की तरफ से या सरकार की तरफ से अब इदर किसी भी तरीकी कुभी ईयाट जाट की गई है आलक तरos लेकार की घोंडर के वीडियो सामने आने ही समंदो दिकारी है वो लंभी ँछुटी पर चले गए है आज सामाने परशासन विभाग में जब हमने बात की है तो पहां के पकाइदा मंद्री हैं डॉक्टर गोविन सिंग उनसे हमने बात की तो उनका भी यह कहना था कि बहुत जल जो है इस पे कारवाई की जाएगी फिलाल वो भी इस पे कैमरे के सामने बोलने से बच रहे हैं और यह उन्हें पर प्रिकार बात करते तमाम बाते बताहिएं कि तरीके से इस पुरे वीडियो के सामने आने के बाद सवाल उठ रहे हैं और इन सवालों को जल्डी जो है पीछे चुड़ाना हम ज़र्गार्जी बहुत जहुड़ी हो का इन सवालों से वारना बहुत मुश्कि बीवार भी तक बिूरोक्रेटिक लिहाज से स्टिबल नहीं हो पाई, या अपने भी महसूस किया होगा, कभी किसी को बदलते हैं, कभी किसी को बदलते हैं, कभी फिर लिए भॉशस इस्था इन नहीं पाया? वो इस्तिती क्या बन पाई और इन सब के बीच में यह धमाका हो गया? हम प्रशास्निक व्यवर्था को देखें, प्रशास्निक कतावट के नाम पे जब तबादले होते हैं, तो बोचे शरकार नहीं सरकार आने के महस कुछ तिनों तक ही होते हैं, लेकिन यहां पे तो साथ महीने हो गए, चौथे दिन पांच वर दिन नई सूची जो है, वो आ जा दिन पर भी हो लेकिन जिस तरीके से मद्डिपते को बिजली कटोटी हुई जिस तरीके से बिजली कटोटी का ठीकरा पहले अफ़सरों पर फोड़ा गया, उसके बार ट्रांस्वार prof पर पोड़ा गया, उसके वैसे ही प्रातर अगर म कर्जमाफी की करते हैं, उस पे यह कि शुरुआत में काजमाफी इसले थीमें जल रही है, क्योंकि काजमाफी की प्रक्तिया है उसका ठीक से पालब की जा रहा है, हमने देखा था कि तरीके से ग्रामी नहीं लाक़ी जिब सूची आजी थी काजमाफी की, किसी का जो है दो रूपे माफ होता था तीन रूपे मामले गारे इस तरीके से? तरीके के जूपाँ, हाँ, जी रविश मेरा था ऐसे मामले आएंगी दुपराव इस तरीके से, स्थितिया जो है, संतोर जनक तो नहीं काई जाएंगे, बिगड़ेंगी यह बिलकुल बगड़ेगी, क्योंकि बिगड़ने के अगर हम बात करें, कि यहां पर सुधार को छो रहा हो, सुधार होता तो सुधी सूरत में तो कम सगम नहीं दिख रहा है, और यह जो हालिया वीडियो सामने आए, यह आपको बताएं कि यह बहुत चंशन की खाबरे निकल रही है, जैसी कि भूबने जी ने थोड़े देर पहले कहा था, क्या य कि रहते अधिकारी हैं जो हैं अजर फसे हैं अगर इसकी चांश होती है, और जांश होने के बात अगर कुछ बाते निकल के सामने आथी है तो वह सकता है, इसी तरीके से जोड़े है वे महत कून दथावेज रहत हैं वे हनी ट्रैप के चक्कर में अधिकारी बड़े हैं तो यह भी तो जाज की जानी चाहिए कि अगर इसा कुछ है मामला तो कहीं कोई फेवर को नहीं गया हो चलिए रविश बहुत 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 शुक्रिया हम असा जुड़ने के लिए बोपाल का हल चाल आपसे इसी तरह हम लेते रहेंगे लागता है जब विधान सवा में दो बीजेपी के विधायकों क्या पाला बदल ना कहूंगा बले बीजेपी माने अना माने उसके बाद से जो कमला सरकार को एज मिली थी उसके बाद यह जो प्रशासनी के इस तरीके से चीजे हो रहे हैं बोपाल में वो एक तो बैक फूट पर जाता है दूसरा अब जो जो सियासी सरगर्मी है वो टिकी हुई है मंत्री मंडल के विस्तार पर क्योंकि आपको याद हो कि हमने निर्दली विधायक से बात की ते उनका कहना था कि मुझे तो पक्का आश्वासन दे रखा है और ऐसे लॉलिपॉप एक को नहीं कमलनाजी ने दसियो सब आश्वस्त हैं दसियों विधायकों को बाट रखे हैं और दसियों विधायक आश्वस्त हैं कि हम तो मंत्री बनने वाले हैं अब सवाल यह कि कमलनाजी कितने लोगों को मंत्री बनाते हैं यह देखने की बात बस तो यह बड़ी ख़बर है लेकिन भुपाल में हल चल है झाल